दोस्तों, पहली चीज जो होती है मेमोरी। तो सबसे पहले समझो कि मेमोरी क्या होती है। तुम अपने फोन में जब कोई फोटो, कोई गाना सेव करते हो तो वो कहां सेव करते हो? कहां सेव करते हो? हवा में। सबसे पहले समझो कि तुम्हारी मेमोरी क्या होती है, ब्रेन के किस हिस्से में काम आता है। चलिए शुरुआत करते हैं। तो मुझे एक बात बताओ, मेरे साथ आप सीखने की कोशिश करो बड़े इंपॉर्टेंट तरीके से। आज पढ़ने का तरीका तुम्हारा बदल जाएगा। तो मेरा जो पहला क्वेश्चन है वो ये है कि अगर तुम्हारे मोबाइल में कोई फोटो, कोई वीडियो सेव करनी है तो कहां सेव करते हो? फोन के मेमोरी में, उसकी स्टोरेज में। तो उसी तरह जब हम ढेर सारी चीजें पढ़ते हैं तो वो सारी चीजें कहां जाती हैं? हमारी मेमोरी में। लेकिन अगर तुम्हारी मेमोरी चिप ना हो, तुम्हारी स्टोरेज डिवाइस ना हो, तो क्या तुम उसमें कोई चीज सेव कर पाओगे? नहीं कर पाओगे, नहीं कर पाओगे। उसी तरह तुम्हें लगता होगा कि जो तुम इंफॉर्मेशन जो पढ़ते हो वो तुम्हारे दिमाग में स्टोर होती है। दिमाग कोई इस तरह से उसमें स्टोरेज फैसिलिटी नहीं है जैसे तुम्हारी मोबाइल की चिप होती है या मोबाइल की स्टोरेज होती है। अब तो इनबिल्ट आने लगी, पहले बाहर से एसडी कार्ड आपको लगाना पड़ता था। तो मुझे बताओ कि तुम आज अपने फोन में जब कोई भी चीज आप जब स्टोर करते हो तो कहां, उस चिप में या स्टोरेज में सेव करते हो? करते हो। उसी तरह आप भी ये जान लीजिए कि अगर आप कोई चीज पढ़ रहे हैं, आप बहुत इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूं, बहुत इंपॉर्टेंट, तो अगर तुम्हारे मोबाइल में अगर वो स्टोरेज डिवाइस नहीं हो, अगर तुम्हारे मोबाइल में वो चीजें नहीं हो, तो तुम कभी भी उसको स्टोर नहीं कर पाओगे, कभी भी वो चीजें नहीं कर पाओगे, राइट। तो अब क्या होगा, तुम्हें लगता है कि तुमने कोई चीज पढ़ ली, वो स्टोर हो गई। सबसे ज्यादा गलती इन स्टूडेंट से यही होती है, हमारा दिमाग डायरेक्टली कोई भी चीज स्टोर नहीं करता है। तो जो मैं पढ़ रहा हूं, मैंने हिस्ट्री पढ़ा, ज्योग्राफी पढ़ा, मेरी बातें सुनी, वो स्टोर कहां होंगी? अब मैं तुम्हें बताता हूं कि वहां पर भी एक स्टोरेज डिवाइस होती है, और दिमाग की स्टोरेज डिवाइस को हम लोग कहते हैं एसोसिएशन प्लस इमेजिनेशन। जी हां, आप ये जानते हैं कि अगर आपको मोबाइल में कोई भी चीज स्टोर करना है तो आपको स्टोरेज डिवाइस या चिप चाहिए, चाहिए हार्ड डिस्क चाहिए। तो आपके दिमाग में भी आपने सोचा कि मैंने ये पढ़ लिया और ये मेरे दिमाग में सेट हो गया, आप तुरंत के तुरंत भूल जाओगे, सब बर्बाद हो जाएगा। तो आपकी डिवाइस कहां है, आपका स्टोरेज कहां है? तो इसको मैंने नाम दिया स्टोरेज का, ठीक है। ये स्टोरेज है हमारा जहां पर वो जमा होगा, और स्टोरेज को बोलते हैं एसोसिएशन और इमेजिनेशन। बहुत इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूं। एसोसिएशन का मतलब होता है जुड़ना, एसोसिएशन का मतलब होता है जुड़ना। आखिर मैंने वो मूवी, वो गाना एक चिप या एक जो है उसकी मेमोरी में स्टोर करके रखा। तो जो आपका एसोसिएशन है, बड़े ध्यान से समझना, ये आपका मोबाइल है, ठीक है, ये आपका मोबाइल है, और यहां पर आपके पास क्या है, आपने उसमें सेव किया। एसोसिएशन का मतलब होता है पहले से जो जानकारी मौजूद है, पहले से जो जानकारी मौजूद है उसके साथ अपनी नई जानकारी को जोड़ देना, अपनी नई जानकारी को जोड़ देना, उसको हम लोग बोलते हैं एसोसिएशन।
राइट। अब दूसरी बात ध्यान से सुनो, तो इमेजिनेशन क्या है? अब मुझे बताओ, गाने का एक फॉर्मेट होता होगा, जैसे MP4 या MP3, मान लो वीडियो का फॉर्मेट है तो MP4 format में जा रहा है, तो जो फॉर्मेट उसके अंदर पड़ा हुआ है उसी फॉर्मेट में आप क्या करोगे, स्टोरेज करोगे। मान लो आपने रार फाइल दे दी, तो रार फाइल आप गाना सुनने जाओगे तो सपोर्ट नहीं करेगा, या किसी ऐसे फॉर्मेट में डाल दिया जो मोबाइल सपोर्ट नहीं कर रहा है। मुझे बताना हाँ या ना। तो आपने कोई ऐसा फॉर्मेट डाल दिया जिसमें, जैसे मेरे पास जो है मान लो आईफोन है, तो उसमें कई बार जो है मेरी टीम कोई वीडियो भेजती है तो उसमें प्ले ही नहीं होता है। क्यों? क्योंकि वो उस फॉर्मेट को सपोर्ट ही नहीं करता है। तो मुझे बोलना पड़ता है यार इसका फॉर्मेट चेंज करके मेरे को भेजो, तभी मेरे जो है वो व्हाट्सएप में ये वीडियो प्ले होगी। तो आप क्या करोगे? इसका सीधा सा मतलब होता है कि हमारी स्टोरेज डिवाइस में कुछ जो है वो फॉर्मेट होते हैं और उस फॉर्मेट को बोलते हैं इमेजिनेशन। समझे? कहां पर होगा? स्टोरेज है तुम्हारा एसोसिएशन, यानी पहले से जो इंफॉर्मेशन मौजूद है लिख लो, उस पे अगर मैंने अपनी नई इंफॉर्मेशन को जोड़ दिया मेरे दिमाग से बात नहीं निकलेगी। और दिमाग कहता है कि please send me my format, तो मेरा फॉर्मेट क्या है? इमेजिनेशन है। मेरा फॉर्मेट है इमेजिनेशन, यानी कल्पना, चित्रों के माध्यम से, मैं सिर्फ पिक्चर्स के माध्यम से किसी चीज को समझता हूं, मुझे वही माध्यम दो। तो अगर तुमने इन दोनों कंडीशंस को पूरा कर दिया, तुम्हारी मेमोरी अपने आप बढ़ जाएगी। और अगर आपने ये दो चीजें नहीं की, मान लीजिए मैंने आपके मोबाइल में एक वीडियो भेजा, बड़े ध्यान से सुनना, ठीक है, आपके मोबाइल में मैंने कुछ फॉर्मेट भेजा और वो वीडियो फॉर्मेट आपका मोबाइल सपोर्ट नहीं कर रहा है, आपका मोबाइल उस वीडियो को देख पाएगा? हाँ या ना? मुझे सब लोग बताओ, क्या तुम उस फॉर्मेट को देख पाओगे? नहीं देख पाओगे। क्यों? वीडियो तो है लेकिन आपका दिमाग उसको सपोर्ट नहीं कर रहा है। या अगर आपकी मेमोरी फुल है या मेमोरी कम है, यानी आपके पास स्टोरेज कम है, तो क्या आप उस वीडियो को स्टोर कर पाओगे? नहीं कर पाओगे। वो कहा, कहेगा कि पहले कुछ फाइलें डिलीट करो तब जाकर मैं अपनी वीडियो को इसमें रख पाऊंगा। ये दोनों सिद्धांत तुम्हारे दिमाग के साथ काम करता है। अगर तुमने, तुम्हारे पास स्टोरेज डिवाइस नहीं है, यानी एसोसिएशन करके अगर पढ़ाई नहीं कर रहे हो, तो तुम्हारा दिमाग उसको स्टोर नहीं करेगा। क्लियर है? और अगर तुमने फॉर्मेट सही नहीं डाला, फॉर्मेट सही नहीं डाला, तो कभी भी तुम्हारा दिमाग उसको एक्सेप्ट नहीं करेगा। छोटा सा एग्जांपल लेता हूं, मेरे साथ प्रैक्टिस करो, ठीक है, मेरे साथ प्रैक्टिस करो। मान लो मुझे कुछ चीजों के बारे में पढ़ाई करनी है, ठीक है, तो मैं क्या कर रहा हूं, मैंने उसको पिक्टोरियल फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया, ठीक है। तो मान लो मैं शेड्यूल सिक्स के बारे में पढ़ रहा हूं, तो सिक्स को मैंने हाथी से रिप्रेजेंट कर दिया। फॉर एग्जाम्पल मैंने हाथी से रिप्रेजेंट कर दिया।
ठीक है, सिक्स मेरा हाथी है, तो इज इक्वल टू सिक्स। अब मुझे शेड्यूल पढ़ना है, भारत की अनुसूचियां पढ़नी है, और जो ये है ये ट्राइबल से रिलेटेड है, ये मेरा जो इशू है वो ट्राइबल जनजातियों से रिलेटेड, वहां के शासन से रिलेटेड कोई एक मुद्दा है मेरे पास छठी अनुसूची में। तो मैंने छह इज इक्वल टू मैंने पिक्चर फॉर्म बनाया, एसोसिएशन किया। हम बचपन से ही हाथी, हाथी की कहानियां, ये सब हम पढ़ते चले आए हैं, देखते चले आए हैं। तो मैंने छह इज इक्वल टू हाथी से उसको कंपेयर किया और मैंने कहा हाथी कहां रहता है? जंगलों में। हमारे ट्राइबल लोग, वो अपने जनजातीय लोग जो होते हैं वो कहां रहते हैं? जंगलों में। तो मैंने क्या किया, छठी अनुसूची किससे संबंधित है, मैंने एसोसिएट किया, हाथी को इमेजिन किया जंगलों में जाता हुआ देख रहा है, क्योंकि मेरा दिमाग पिक्चर को केवल एक्सेप्ट करता है। और मैंने कहा नहीं, ये ट्राइबल यानी जनजातियों से रिलेटेड मुद्दा है, उनके प्रशासन को लेकर जो है वो जो अनुसूचियां बनाई गई हैं, उनकी जो है वो सुरक्षा को लेकर जो चीजें बनाई गई हैं, उसको हम लोग ट्राइबल ग्रुप्स के रूप में लगातार जानते हैं, लगातार जानते हैं। अब ये क्या होगा, this is one of the best thing, मैंने इसको याद कर लिया। मान लो मैंने बात किया टेन, शेड्यूल टेन की बात की हमने, दसवीं अनुसूची, तो दसवीं अनुसूची दल बदल, एंटी डिफेक्शन लॉ के बारे में है, दल बदल विरोधी कानून के बारे में बात हो रही है, दल बदल कानून। इसमें एक नेता दूसरे नेता के साथ जुड़ जाता है। अब मैंने इसको याद किया, मैं भूल जाऊंगा। मैंने एक स्टूडेंट से, एक स्टूडेंट आया मेरे पास, बोला सर पॉलिटी मैंने बहुत पढ़ी है, फलाना इंस्टीट्यूट में आके पढ़ी है मैंने, बहुत अच्छी बात है। मैंने उसे दसवां अनुसूची पूछ ली, बोला सर तीन महीने से खाली पॉलिटी पढ़ रहा हूं। मैंने दसवीं अनुसूची पूछ ली, जवाब नहीं दे पाया। उसने दो तीन गलत गलत जवाब देने शुरू किए। तो ये क्या होगा, आपने पढ़ा तो लेकिन आपको इसका कोई फायदा नहीं है। अब ऐसा पढ़ो कि कभी ना भूलो। अब मान लो दसवीं अनुसूची है, तो दसवीं अनुसूची दल बदल के बारे में। अब मैंने ये समझा कि मेरी मेमोरी तभी अच्छे से काम करेगी, उतने बेस्ट स्टूडेंट के रूप में काम करूंगा जब मेरे पास, मेरे पास इसको एसोसिएशन और इमेजिनेशन दोनों होगी। तो आज से क्या होगा, एसोसिएशन और इमेजिनेशन। अब एसोसिएशन मुझे करना है, तो मैंने क्या किया, दस को मैंने बोल दिया बैट है, ठीक है, ये बैट हो गया और ये बॉल हो गया, तो ये दस के रूप में मुझे दिखाई पड़ रहा है, टेन के रूप में, ठीक है, दस। तो मैं क्या देख रहा हूं कि दस मतलब एंटी डिफेक्शन लॉ। मैं एक संसद में हूं, वहां नेता जो है वो कभी इस सीट को, इस पार्टी को छोड़कर दूसरी पार्टी और दूसरी पार्टी को छोड़कर पहली पार्टी में जा रहे हैं। मुझे बहुत आ गई गुस्सा। अब मैंने क्या किया, मैं अब इसको इमेजिनेशन कर रहा हूं, मेरे को गुस्सा आ गई, ठीक है, मैंने उठाया बैट, ठीक है, बैट उठाया, बॉल जेब में रखी और देह बैट देह बैट पीटना शुरू कर दिया। जो भी नेता बेईमानी कर रहा है, पैसे लेके जो इधर से उधर जा रहा है, मैंने दौड़ा दौड़ा। अब संसद में सोचो कि संसद में हाउस है, वहां पे जो है वो सभापति बैठे, शांत हो जाए, और आप बल्ला लेके दौड़ा दौड़ा पीट रहे हैं। जो जो बेईमान नेता दौड़ा, अब इसमें कॉमेडी हंसी आएगी, आप किसी की धोती खुल गई है, कोई सीट के नीचे छुप गया आपके डर से, और आप देह जो है डंडे डंडा डंडे डंडा उसको जो है पीटे जा रहे हैं। जो जहां मिल रहा है उसको वहीं पटक पटक पीटना शुरू किया। जैसे मम्मी जो है वो कपड़ा धोती थी ना, छोटा वाला बैट होता था, मुगरी बोलते थे, वही वाला है तुम्हारे हाथ पे। जैसे मम्मी जो है वो गंदा कपड़ा धबा धब पीट, मान लो पापा से लड़ाई हो गई, उस दिन तो चादर ऐसा धुलती थी कि मतलब चादर की जो है वो मैल भी कहते त्राहिमाम माते, अब मैं दोबारा कभी इस चादर में नहीं आऊँगा, चाहे जो हो जाए। माँ दे धबाधब पीटना शुरू कर। जिस दिन पापा ने कुछ बोल दिया उस दिन वो बड़ी जो डबल बेड की चादर थी वो इतनी जो है मुगरी खाती थी। तो आप उसी स्टाइल में आप क्या है, ले डंडा डेड बैठे बैठ जो है धोने जुटे पड़े और मार धो धो के उनके भ्रष्टाचार का मैल निकाले जा रहा है। अच्छा तुम्हें बता रहे हैं, कल तुम इस पार्टी में थे, आज तुम्हारी आत्मा चेंज हो गई, आज तुम्हारी हम आत्मा ही चेंज करते हैं, आज तुम्हारा हम शरीर छुड़वा देते हैं आज। तो अब क्या है, ये कॉमेडी चल रही, तुम्हें मजा आ रहा है, लेकिन ये क्या है, ये ऐसा मजा है जो जिंदगी भर तुम्हारे दिमाग में रहेगा। बोला रुको, हम तुम्हारी, तुम्हारी आत्मा चेंज हो जाती है ना कि मेरे विचार, मेरी आत्मा, अंतरात्मा जाग गई। बोले आज हम तुम्हारा हम अंतरात्मा नहीं, आज तुम्हारा हम भूत जगा देते हैं पीट पीट के। तो अब ये जो क्या हुआ जो है आप इसमें देख रहे हो, अब कभी जिंदगी में दसवीं अनुसूची नहीं भूलोगे। जितना तुम आज यहां हंसे हो, जितना यहां हंसे हो, उतना तुम अब याद रखना कि कभी तुम ये अनुसूचियां भूल ही नहीं सकते हो, भूल ही नहीं सकते हो। यही पावर होती है एसोसिएशन। मजा आया तो बताओ, हाँ सर मजा आया, सब लोग कमेंट बॉक्स में बताओ कि कभी नहीं भूलेंगे सर, चाहे जो हो जाए। यही पावर है। अब मेमोरी तुम समझ पाए कि मेमोरी होती क्या है। तो जो भी चीज पढ़ो, तुम, तुम, तुम्हें पढ़ना नहीं बताया गया, तुम्हें बताया गया कि दिमाग में मेमोरी होती है। अरे फोन में तुम्हारी स्टोरेज डिवाइस नहीं है, चिप किसी ने निकाल ली है। तुमको अरे सर ये हमारा फोनवा बड़ा महँगा है, इसमें कुछ आता ही नहीं है। अरे कहां से आएगा, उसकी स्टोरेज डिवाइस तुमने निकाल ली है, उसकी स्टोरेज डिवाइस तुमने निकाल ली है। तो वही चीज है कि आपके दिमाग में कोई चीज स्टोर नहीं होती है, आप एसोसिएशन जो होता है उसी में ही आप कोई भी नई इंफॉर्मेशन जोड़ पाओगे। अब गांधी जी हैं तो तुम गांधी जी के बारे में पढ़ रहे हो, अरे खेड़ा गए, चंपारण गए, फलाना जगह गए, ये आंदोलन किया, दांडी यात्रा, उसको एसोसिएट करो पहले से, उसको एसोसिएट करो, उसकी इमेजिनेशन करो और थोड़ा फनी इमेजिनेशन करो, ठीक है, थोड़ी फनी इमेजिनेशन करो। तो उसमें क्या होगा, उसमें जो तुम्हारा जो है वो बहुत चीजें चेंज हो जाएँगी, हमेशा के लिए तुम्हें याद हो जाए। कभी तुम भूल के दिखा दो, मैं तो चैलेंज कर रहा हूं, तुम भूल के दिखा दो, कभी नहीं भूलोगे। तुमसे अब कोई सोते में भी जगह पूछेगा यह बताओ दसवीं अनुसूची में क्या है, और अगर तुमने सही तरीके से आज नेताओं को पटक पटक पीटा होगा जो बेईमानी कर रहे थे, और तुम्हारी इमेजिनेशन है, कोई घुस थोड़े ना, कोई तुम्हें तो लेके थोड़े ना जा रहा है। अब तुम्हारे दिमाग में जो लोग रातों रात अपनी अंतरात्मा चेंज करते, तो बोले आज तुम्हारी अंतरात्मा हम चेंज करा रहे हैं, रुको।